Good morning student. Today we'll discuss the next chapter that mean unit 8 redox reaction. इस चैप्टर में से बेटा एप्लीकेशन ऑफ Redox रिएक्शन आपके सिलेबस में नहीं है, बाकी सारा Redox रिएक्शन आपके सिलेबस में है। ठीक है बेटा, इस चैप्टर में हमने क्या पढ़ना है? Firstly introduction. Chemistry deals with the various matter and change of one kind of matter into another kind of matter. मतलब कि Chemistry में हम काफ़ी सारे अलग-अलग तरह के मैटर्स के बारे में हम स्टडी करते हैं और ये भी स्टडी करते हैं उनके स्टेट्स कैसे चेंज होते हैं, सॉलिड, लिक्विड, गैसेस। ठीक है बेटा, और क्या है, transformation of matter from one kind into another occur through a various kind of reaction. जो ट्रांसफॉर्मेशन होता है मेथड में एक काइंड से, मतलब एक टाइप से दूसरे टाइप में, उस, उसके लिए काफ़ी सारे रिएक्शंस हैं। कुछ इंपॉर्टेंट कैटेगरी के रिएक्शन इंटरेक्शन करता है Redox रिएक्शन। रिडॉक्स, अब देखो बेटा रिडॉक्स वर्ड का मतलब क्या होता है, Reduction, आर ई डी का मतलब Reduction, ओ एक्स का मतलब oxidation. रिडॉक्स का मतलब होता है Reduction और oxidation रिएक्शन। मतलब क्या है, lose of lose of hydrogen gain of oxygen और gain of hydrogen lose of oxygen. ठीक है बेटा, Redox रिएक्शन तो बेटा हमने एट्थ क्लास में भी ये चीज़ पढ़ा होता है, टेंथ में भी हमने यही चीज़, नाइन्थ में भी इवन हमने ये चीज़ पढ़ा होता है। ठीक है बेटा, तो मुझे नहीं लगता आपको बार बार एक ही चीज़ बताने की जरूरत है कि Redox रिएक्शन होता क्या है। ठीक है, A number of phenomena, both physical as well as biological, are concerned with the redox reaction. ठीक है बेटा, म-, मतलब क्या होता है मेनली जो काफ़ी सारे जो बायोलॉजिकल रिएक्शंस भी जो हमारे बॉडी में, उनमें क्या होता है, क-, क-, कईयों में क्या होता है ऑक्सीजन आ रहा होता है और हाइड्रोजन जा रहा होता है। Redox रिएक्शन का इसी मतलब होता है gain, gain of oxygen lose of hydrogen, या lose of hydrogen gain of oxygen, gain of oxygen lose of hydrogen, और lose of oxygen gain of hydrogen. ठीक है बेटा, हम देखो Redox रिएक्शन, Reduction oxidation के कुछ अलग-अलग टाइप के डेफिनेशंस हैं। आप जो लैंग्वेज में अभी मैंने गेन और लूज वाला बोला ऐसा भी यूज कर सकते हो। ठीक है, in the sense of electron भी उनको यूज करते हैं। चलो आगे आएगा तो मैं आपको वो चीजें बता दूंगा। ठीक है, इसके बाद बेटा जो हमारा मेन शुरू है classical idea of Redox reaction, मतलब oxidation और Reduction reaction. The term oxidation was used to describe the addition of oxygen. Oxidi-, oxidation, oxidation का मतलब क्या होता है, किसी भी चीज में, किसी भी चीज में ऑक्सीजन का ऐड होना, ओ एक्स लिखा हो मतलब ऑक्सीजन का ऐड होना और हाइड्रोजन का रिमूवल। ठीक है बेटा, because the presence of dioxygen in atmosphere कितना है, 20% है। मैनी एलिमेंट कंबाइन करता है इसके साथ और Combined with it and this is the principal reason why they commonly occur in earth with the form of their oxide. और इसलिए इसका सबसे बड़ा रीजन क्या है, कई सारे कंपाउंड्स के ऑक्साइड्स क्यों मिलते हैं अर्थ पे, क्योंकि maximum number of compounds oxygen के साथ रिएक्ट करते हैं। द ठीक है, the following, और जितने मैक्सिमम फूड स्टफ्स है, जितने भी खाने के चीज़ें होते हैं या कोल्ड ड्रिंक एक्सेट्रा, तो वो अगर ख़राब होते हैं तो oxidation और Reduction करके ही ख़राब होते हैं, ठीक है, तभी उन्हें टाइट कंटेनर में रखा जाता है ताकि वो oxidation Reduction ना करे। इवन जो एप्पल का पीस होता है वो अपना कलर क्यों चेंज करने लग पड़ता है, oxidation करके, ठीक है। The following reaction represent the oxidation process occur in the limited definition of. देखो बच्चों, एमजी है, उसमें O2 डाला हमने, वो टू एम जी होंगे, मतलब मैग्नीशियम ऑक्साइड बना दिया, वही सल्फर डाइऑक्साइड बना दिया, ठीक है। ये तो हो गया oxidation की बात। पिछले जो, पिछले दो एग्जाम्पल किए, एक मैग्नीशियम वाला सल्फर वाला एग्जाम्पल ए, मतलब reaction 8.1 8.2, the element of magnesium sulphur क्या होता है, ऑक्सीडाइज होता है। आपको oxidation वर्ड दिख जाएगा या ऑक्सीडाइज वर्ड दिख जाएगा, ठीक है। ऑक्सीडाइज होता है और उसमें क्या, किसका एडिशन होता है, ऑक्सीजन का, और क्या फॉर्म बनाते हैं, ऑक्साइड्स ऑफ सल्फर या ऑक्साइड्स ऑफ मैग्नीशियम बनाते हैं, ठीक है। जैसे देखो मीथेन ऑक्सीजन के प्रेजेंस में कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और हीट जनरेट करता है, ठीक है, जो हमारे गैस है, ये एक तरह से उसका एग्जाम्पल। एक केयरफुल एग्जामिनेशन ऑफ 8.3, जब इसका एक 8.3 ये वाला एग्जाम्पल का, तो हाइड्रोजन आर रिप्लेस बाय, इसमें क्या हाइड्रोजन को रिप्लेस कर रहे हैं ऑक्सीजन के साथ, और ठीक है बेटा, और इसमें हाइड्रोजन का रिप्लेस हो रहा है ऑक्सीजन के साथ, और रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन, ठीक है बेटा। तो इस रिएक्शन को देख के साइंटिस्टों ने या केमिस्ट ने क्या बोला कि आपको इजीली लर्न करना है तो आप ऐसे लर्न कर सकते हो, रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन मतलब oxidation, ठीक है, और रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन मतलब Reduction, ठीक है। इन्होंने सिंपल सा टर्म दे दिया जिससे आपको याद रहे। Therefore the scope of term oxidation was, जो ऑक्सीजन टर्म हम मेनली यूज करते हैं किसके लिए यूज करते हैं, रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन के लिए किसी भी सब्सटेंस में से, ठीक है बेटा। और ये अब, और इसके बाद जो नेक्स्ट है, the following the following reaction, the following other reaction which removal of hydrogen can also be cited by the oxidation reaction. इसमें देखो सल्फर डाइऑक्साइड है, सल्फर डाइऑक्साइड में देखो O2 डाला तो H2O बना लिया, सल्फर अलग हो गया, इसका मतलब ये भी oxidation ही हो रहा है। As knowledge of chemistry, it was the natural extent in term of oxidation for the reaction similar 8.1 to 8.4. We do not involve the oxygen but uh, other electronegative element. The oxidation of magnesium with fluorine, chlorine and sulfur occur according to the following reaction.
देखो बच्चों, इन रिएक्शन में आप सोचोगे सर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन तो गायब हो गया। बेटा देखो, साइंटिस्ट ने जब जब हम साइंटिस्ट जब भी स्टडी करते हैं तो वो एक चीज़ पर नहीं रुकते। उन्होंने क्या बोला कि क्या हम ऐसा कुछ कर सकते हैं कि ऑक्सीजन हाइड्रोजन ना यूज करके कोई और चीज़ यूज करे, तो उन्होंने ये रिएक्शन दिया। इसके बाद क्या बोलता साइंटिस्ट ने, क्या बोला कि वो सिर्फ chemist not consider only the removal of hydrogen as oxidation, उन्होंने इसके साथ और किसकी स्टडी की, but also removal of electropositive element as the oxidation. इसका मतलब क्या है, उन्होंने oxidation मेथड की हेल्प से इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट का भी रिमूवल करने का ट्राई किया। ठीक है बेटा, यानी कि एक मेथड को यूज के अलग-अलग तरीके यूज करना। ओके, तो यहाँ पे अब oxidation होता क्या है, मेनली जो आपका शुरू होता है यहाँ से, oxidation defines addition of oxygen. अब देखो oxidation का दो डेफिनेशन हो गए, अब ये नहीं कह सकते सिर्फ ऑक्सीजन का एडिशन होता है। Oxidation define addition of oxygen या electronegative element to the substance और रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन या इलेक्ट्रोपॉजिटिव। देखो या एडिशन ऑफ ऑक्सीजन हो या इलेक्ट्रोनेगेटिव सब एलिमेंट हो या रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन या इलेक्ट्रोपॉजिटिव हो। ठीक है बेटा, इनको बोलते हैं oxidation रिएक्शन। और इसके ऊपर जितने भी वो इसके रिएक्शन है। In the beginning of reduction was considered to removal of oxygen from the compound. देखो इनके कहने का मतलब है प्लस वन तक हमने यही पढ़ा है। क्या पढ़ा है कि oxidation मतलब एडिशन ऑफ ऑक्सीजन और Reduction मतलब रिमूवल ऑफ। तो इन इससे हट के इन्होंने कुछ हमारे लिए सोचा कि removal oxygen from the compound, however the term reduction has been. तो इसके बाद देखो बेटा रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन या इलेक्ट्रॉन, देखो बेटा जैसे कि आपने oxidation का पढ़ा है ना, वहां यहाँ एडिशन वर्ड था ना, यहाँ रिमूवल वर्ड ऐड कर दो। रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन और electronegative element from the substance, और, और उसमें क्या देखो उसमें एडिशन, एडिशन यहाँ था, रिमूवल यहाँ था, और इसमें क्या करो रिमूवल यहाँ लिख दो, एडिशन यहाँ लिख दो, बाकी डेफिनेशन सब सेम। हाइड्रोजन, हाइड्रोजन या electropositive element to the substance, और इनके रिएक्शंस ये रहे आपके पास। ऑक्सीजन रिमूव हो रहा है, ठीक है, ये रहे इनके एग्जाम्पल, कोई भी एग्जाम्पल दे सकते हो आप, ठीक है। और देखो बेटा वो रिएक्शन दिन में साइमल्टेनियसली oxidation और Reduction दोनों चीज हो रहा हो, उस रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं, redox रिएक्शन। और इसका एग्जाम्पल ये रहा H G C L two S N C L two. इसमें क्या बन रहा है, एच जी सी एल, इसमें एक देखो इसमें क्या इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट का यहाँ एडिशन हो रहा है, ठीक है, इस इस रिएक्शन को बेटा ध्यान से देखो। टू एच जी और चार सी एल यहाँ लगे हैं और S N C L two लगे हैं। तो इसमें क्या होगा? दो सी एल यहाँ से टूट के यहाँ ऐड हो जाएगा। ये देखो H G C L four और ये, ये क्या रह जाएँगे? दो क्लोरीन रह जाएगा और दो एच जी यहाँ रह जाएगा। क्लियर है ये वाला स्टेप आपको? तो इसमें क्या हो रहा है? इस ये एक ऐसा रिएक्शन है जिसमें एडिशन और रिमूवल दोनों हो रहा है। मतलब एक तरह एक रिमूव कर रहा है, दूसरा ऐड कर रहा है। देखो, इसमें से इलेक्ट्रोनेगेटिव देखो दोनों कंडीशन पूरा कर रहा है। एक में से इलेक्ट्रोनेगेटिव रिमूव हो रहा है और एक में इलेक्ट्रोनेगेटिव ऐड हो रहा है। ठीक है विद इन सेम रिएक्शन ऐसा रिएक्शन जिनमें oxidation Reduction दोनों हो, उस रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं? साइमल्टेनियसली बोलते हैं oxidation उस रिएक्शन को साइमल्टेनियसली बोलते हैं रिडॉक्स ठीक है बेटा, इसलिए इस चैप्टर का नाम है redox रिएक्शन अब देखो बेटा, इसमें क्वेश्चन किस तरह के आ सकते हैं एग्जाम में। आपको रिएक्शन दिया होगा, देख के बताना होगा कि वो क्या है, oxidation हो रहा है उसमें कि Reduction हो रहा है उसमें। अब देख लेना, उसमें दो टर्म है, एक तो एडिशन ऑफ ऑक्सीजन और इलेक्ट्रो इलेक्ट्रो क्या था, नेगेटिव एलिमेंट या रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन या इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट। ठीक है, तो इस हिसाब से दोनों में से दोनों कंडीशन को चेक करके आप आंसर दे सकते हो। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है, करना है आपने ये सब, छोड़ना नहीं एग्जाम्पल्स। ठीक है, तो बेटा आज आज इतना ही करना है हमने। ठीक है, नेक्स्ट हम करेंगे अगले लेक्चर में। Thank you for today.